Hello guys, welcome back to the video. आज आपको मैं इस video पे Alternating Current के quick formula revision notes provide करने वाला हूँ। तो इससे पहले हमने यहाँ पर Ray optics के नोट्स देखे थे और Wave optics के भी नोट्स हमने देखे हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपने वो नोट्स डाउनलोड नहीं कर रखे तो आप website में से जाके डाउनलोड अच्छे से कर सकते हो। बाकी अगर मैं यहाँ पर Alternating Current की बात करूँ तो इसका भी हमने ऑलरेडी बहुत पहले revision video देख रखी है, डिटेल में revision देख रखा है, शुरुआत से लेकर आपका जो एसी जनरेटर था पूरा हमने revision अच्छे से कर रखा है। इस video पे यहाँ पर मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूँ Alternating Current के। तो इस नोट्स में आपको क्या क्या मिलेगा, जैसे आपके यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है या फिर आपके जो भी यहाँ पर फॉर्मुलेस है उनसे आपके डेरिवेशन के जो आपके रिजल्ट्स आते हैं, उससे रिलेटेड जो आपके स्पेशल केसेस बनते हैं या जो आपके डायग्राम्स है, फेजर डायग्राम्स, ग्राफ आपका बनता है ई और आई के बीच में, ई एम एफ और करंट के बीच में, तो वो सब चीज़ें मैंने आपके इसमें अच्छे से इंक्लूड कर रखी है। टोटल आपके नोट्स यहाँ पर कलरफुल हैंड रिटन है तो आपको समझने में ज़्यादा आसानी होगी। वैसे आपके last minute formula revision notes है, मैंने डिटेल में यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है, जैसे डिटेल में आपको मैंने डेरिवेशन करके नहीं दिया है यहाँ पर, क्योंकि ये आपके लास्ट मिनट में काम आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के टाइम पे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर, अ, इस नोट्स की, तो जैसे आपके यहाँ पर average value of AC over one complete cycle के जो आपका यहाँ पर डेरिवेशन का रिजल्ट्स आता है, उसके जो आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहते हैं, फिर आपके जो स्पेशल केसेस बनते हैं वो आपके इंपॉर्टेंट है, तो वो सब चीज़ें मैंने आपके यहाँ पर इंक्लूड कर रखी है, ठीक है। फिर आपके यहाँ पर एवरेज वैल्यू पीक वैल्यू के बीच में जो आपका रिलेशन रहता है, R M S value of A C क्या होता है, ठीक है। फिर आपके जो इंपॉर्टेंट फेजर डायग्राम्स है, ई और आई के बीच में आपके ग्राफ है, उससे जो आपके, अ, यहाँ पर इंपॉर्टेंट रिलेशंस आते हैं, वो सब चीज़ें मैंने आपके इसमें इंक्लूड कर रखी है। जैसे आपका अभी रजिस्टर का है, वैसे आपका यहाँ पर इंडक्टर का होता है और कैपेसिटेंस का भी रहता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ आपको मिलेगी। फिर आपको यहाँ पर जैसे ये इंडक्टिव रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ है, वैसे ही आपको यहाँ पर कैपेसिटिव रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ रहता है, वो भी आपको पता होना चाहिए। कभी कभी यहाँ से भी आपके क्वेश्चन उठ के आ जाते हैं। और क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके अंदर, जैसे आपका एल सी आर सर्किट है, फिर आपके शार्पनेस और रेजोनेंस है, क्वालिटी फैक्टर का जो एक्सप्रेशन है वो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और क्या चीज़ें आती है, अ, इसमें आपका वॉटलेस करंट आता है। पावर इन एसी सर्किट की अगर बात करें तो एवरेज पावर के जो आपके रजिस्टर, कैपेसिटर, इंडक्टर के जो आपके डेरिवेशंस रहते हैं वो आपके इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आपको देख के जाने, ठीक है। तो प्रैक्टिस आपको बहुत करनी है डेरिवेशन की इसके अंदर। अगर हम पूरे एसी की बात करें तो बहुत सारे आपके इसमें डेरिवेशंस है, लेकिन डेरिवेशन आपके इंटरकनेक्टेड है। अगर हम बात करें एल सी आर सर्किट की, आर सी सर्किट की, एल सी सर्किट की, तो उनके डेरिवेशन आपके इंटरकनेक्टेड है। वैसे अगर हम पावर इन एसी सर्किट की बात करें तो इसके अंदर भी आपके एवरेज पावर के जो रजिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर के जो आपके डेरिवेशंस है वो भी आपके इंटरकनेक्टेड डेरिवेशंस है, ठीक है। तो डेरिवेशन वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन डेरिवेशन आपको रिलेटेड लगेंगे, तब आपको ज़्यादा आसानी यहाँ पर हो जाएगी डेरिवेशन को सॉल्व करने में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर लिख रखी है। और क्या चीज़ आपको मिलेगी इसके अंदर, resonance condition L C R circuit का वो भी आपका इंपॉर्टेंट है, उसका भी मैंने आपके यहाँ पर अच्छे से रिलेशन लिख रखे। आ, फिर आपके जो स्पेशल केसेस बनते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स जो आपकी एल सी आर सर्किट की होती है वो आपका इंपॉर्टेंट है, तो वो सब चीज़ मैंने अच्छे से यहाँ पर इस नोट्स में इंक्लूड कर रखी है, ठीक है। तो ऐसे हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के, फिर आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी का भी हमने revision कर रखा, उसके नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा आगे आने वाली वीडियोज़ पे। बाकी इसमें आपको Alternating Current के यहाँ पर नोट्स मिल रहे।
और क्या चीज़ आपको इसमें मिलेगी, जैसे आपका इंपिडेंस क्या होता है, उसके जो रिलेशन बनते हैं, ये तो आपका एलसीआर सर्किट का है, ठीक है। आ, फिर आपका इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट की आपकी वैल्यू क्या रहती है, पीक वैल्यू ऑफ करंट की आपकी वैल्यू क्या रहती है, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए यहाँ पर। आ, बाकी तो क्वालिटी फैक्टर आपका इंपॉर्टेंट है ही। बाकी कुछ न्यूमेरिकल्स आपके सॉल्व कर सकते हो, बेसिक जो आपके यहाँ पर रिलेशन रहते हैं I R M S, E R M S के जो आपके इंपॉर्टेंट रिलेशन रहते हैं, उससे रिलेटेड कभी छोटे मोटे आपके न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। बाकी अगर हम लॉन्ग की बात करें एसी में, तो जैसे क्वालिटी फैक्टर, शार्पनेस और resonance, resonance condition, LCR circuit, तो यही आपके यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहते हैं। वॉटलेस करंट, तो इससे आपके यहाँ पर लॉन्ग टाइप में क्वेश्चन पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो ये सब चीज़ आपको मिल जाएगी। ये भी आपका ग्राफ है यहाँ पर, ये भी इंपॉर्टेंट ग्राफ है जो आपका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी और करंट के बीच में रहता है ग्राफ, ठीक है। बाकी एक्सप्रेशन क्यू फैक्टर का इंपॉर्टेंट है, वैसे तो मैंने आपका रिजल्ट लिखा है, लेकिन डेरिवेशन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। दो तीन आपके यहाँ पर रिलेशन बनते हैं क्वालिटी फैक्टर के, कभी कभी इससे भी आपका सिंपल सा न्यूमेरिकल आ जाता है जिसमें आपको खाली वैल्यू पुट करनी होती है, उसमें वो देखते हैं कि आपको यहाँ पर क्यू फैक्टर का रिलेशन पता है या नहीं है। बहुत सिंपल न्यूमेरिकल होता है क्वालिटी फैक्टर से जो आपका न्यूमेरिकल आता है, सिंपल आपको यहाँ पर वैल्यू दे देंगे क्वेश्चन पे, रेजिस्टेंस की, इंडक्टेंस की, कैपेसिटर की, बस आपको अच्छे से फॉर्मूला पता होना चाहिए, बस आपको अप्लाई करना है, आपको वहाँ से आंसर अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। तो कुछ आपके बेसिक न्यूमेरिकल भी एसी में से आप अच्छे से देख सकते हो। बाकी अगर बात करें इस नोट्स की, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, website भी मैंने आपको इसमें अपलोड कर रखा है, तो उसका लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएगा। बाकी Wave optics, Ray optics, उसके revision video सब आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे अच्छे से मिल जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video पे। नेक्स्ट video हम किसी और के नोट्स यहाँ पर देखेंगे, Physics के भी देखेंगे और केमिस्ट्री के भी यहाँ पर हम एक एक करके अच्छे से देखेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट video पे। Thank you for watching the video.